परिजनोर के महिला जील अस्पताल में एक ही रात में पांच नवजाद बच्चों की मौत होने से हरकम मचा हुआ है परिजनों का कहना है कि पैसे देने के बाद भी डिलिवरी में लपरवाई बढ़ती जिसके चलते दो लड़कों वह लड़कियों की मौत हो गई जिसको लेकर परिजनों ने अस्पताल में जमकर हंगामा किया अस्पताल में एडमिट और मरीजों का कहना है कि हर डिलिवरी पर मैडम को फंद्रा सो ते लेकर पच्चिसों तक दिये जाते हैं परिजन सरकार से दोशी डॉक्टरों वह अस्पतालों स्टाफ के खिलाफ चार्च कराकर सक्तकार रेवाही की मांग कर रहे हैं वही महिला, CMS आभा वर्मा ने भी नवजात बच्चों की मौत की पुष्टी की है अधिक बच्चों की उन्हें भी कोई जानकारी नहीं है अधिर उस सवान में जब देखा तो हम परिशान होगा है परिशानी सिवादमा में इन सकाहा के मनलग भूं देख रहे हैं तो कह दिया कि कुछ मिलागा तो करा है अच्या पिर आपने क्या करा है पिर हमने थोड़ से पैसे दिये इसने पैसे दिये? किसको दिये? नदम पो मैंने पैसे दारेट लिये आपसे? दारेट पैसे लिये अच्या जो कह लोगा है अब आप क्या चाहते हो बच्चाते कहा हो भारा बच्चा वारा पास्टां पर इंसरीपसाब लिए वह हमारे बच्चों की मौत हुए है पेशेंट बहुत सीरियस थे एक पेशेंट थे उसके बच्चे का अट्रसाउंड ने पहले कराया थे तो बच्चे आयोडी आया थे तो बच्चे की महुत उचलेगी पेट में उसकी डिलिवरेज वह नॉर्मल कराई तो अल्रडी ओड़ी नापी दूसरा पेशेंट था जुस अब जो दुखी होता है उसके मन में हर चीज के लिए दुख है उनका उससे तो हमी भी सिब बैठी लोन पे पर हम हर चीज उनको एक्स्प्रेइन कर सुके कुछ प्रिजन वारोप है कि देखने के लिए कहा तो पर स्टाफ देखने भी नहीं है ऐसा नहीं है हमारा स्टाफ तो अपनी हर तरह से पुशिश करता है कि जैसे अच्छा करें